नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किस प्रकार से अपने Facebook account को डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको अपनी Facebook आईडी को लॉगिन करना होगा और एप्लीकेशंस में आपको थ्री जो लाइन दिखती है उस पर क्लिक करना है और आपको नीचे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर आप क्लिक करते हैं तो अगेन आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। सेटिंग के ऑप्शन पर आप दोबारा से क्लिक कर दीजिएगा और जैसे आप दोबारा से क्लिक करते हैं पर्सनल एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन का जो ऑप्शन है आपको सबसे ऊपर देखने को मिल जाता है। अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद आपको यहाँ पर डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन जो अकाउंट के ऑप्शन हैं वो आपको सबसे नीचे दिखाई देता है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट, और डीएक्टिवेट में क्या होता है दोस्तों, आपकी जो पिक वगैरह हैं और वो रिमूव हो जाती हैं सारी पोस्ट वगैरह, लेकिन आप यहाँ पर मैसेंजर को यूज कर पाते हैं, किसी को आपका अकाउंट दिखाई भी नहीं देता है। दूसरा है डिलीट। डिलीट में यहाँ पर आपका अकाउंट जो है वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा, लेकिन कुछ इसकी कुछ कंडीशंस हैं जिसकी आपको थर्टी डेज़ तक अपना अकाउंट यूज़ नहीं करना है, तो जो आप चाहें वो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनमें से आप किसी का अगर चूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वरना कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ चीज़ें डाउनलोड करने के लिए कही जाती हैं। अगर आप डाउनलोड अपनी अकाउंट की करना चाहते हैं तो करिए, वरना डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे आपका पासवर्ड मांगा जाएगा, जो भी आपका पासवर्ड है उसको आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो एक बार रीसेट कर लीजिए, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पर आपको दिखाया जाता है कि थर्टी डे अगर आप इस अकाउंट को यूज़ नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये जो अकाउंट है वो थर्टी डे के बाद जो है उसे रिमूव कर दिया जाएगा। उसके बाद अगर आप इस डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं तो आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। लेकिन यहाँ पर ये अकाउंट मुझे डिलीट नहीं करना है, मैं बाद में इसे वापस कर लूँगा, क्योंकि अगर आप तीस दिन के अंदर एक भी बार इसे दोबारा से लॉगिन कर लेते हैं तो ये डिलीट नहीं होता है। इस प्रकार का आपको पॉपअप दिखाई देगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ इसी प्रकार के यूट्यूब एंड Facebook से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, बाय बाय।